पहत्स work、 सक्रूनेस, चले देख्ये, कल जो हम लोगोंने सिखा था, लास्ट में, हम लोग फोरासह का रिवीजन करते हैं, ताकि क्योंचे बनाने में, हम लोगों को आसानी हो जाएगी, कल हम लोगोंने 4 टाइप सिखा था, टाइप 1 में हमने सीखा था कि वो ऐसे समय की रचना करेगा जब मुझे घंटे की सुई जिस अंक पे दिख रही है मिनट की सुई भी उसी अंक पे दिखेगी और इनके भी 0 का अंतर होगा और इस सिच्वेसन में मैं मिनट के हाप को आंसर बना दूँगा टाइप 2 हमने सीखा था वो ऐसे समय की रचना करेगा जिसमें मुझे घंटे की सुई और मिनट की सुई के मध्धे छे अंक का यानि छे डिजिट का अंतर दिखेगा और इस सिच्वेसन में मैं 180 में से मिनट के हाप को माइनस कर लूँगा तो यह हो गए 160 डिगरी हमने कल तीसरे टाइप सीख रखे थी वो ऐसे समय की बात करेगा जब घंटे की सुई से मिनट के सुई की और मूव करना आसान होगा जैसे 3 से 5 की और मूव करने में 2 का डिफ्रेंस है तो 2 कहने का मतलब है कि 2 into 30 डिगरी equal to 60 डिगरी और जब मैं घंटे की सुई से मिनट के सुई की और मूव करूँगा तो मिनट के हाफ को मैं इसमें माइनस कर दूँगा यानि 12 and half को मैं माइनस कर दूँगा तो 60 में 12 and half माइनस करने पर 47 1 by 2 डिगरी हमारे पास आंसर आ जाएंगे नेक्स्ट हमने टाइप 4 सिख रखा था जिसमें हम लोगों ने सिखा था कि वो ऐसे समय की कलपना कर लेगा जब मिनट की हैंड से आवर के हैंड की और मूव करना easy हो जाएगा जैसे 3 से 5 की और मूव करने में मुझे 2 मिलेंगे तो 2 को मैं 30 से गुना करूंगा 32 जा 60 होते हैं जब मैं मिनट की हैंड से आवर हैंड की और मूव कर रहा हूँ इस सिख बेसन में मैं मिनट के हाफ को एड कर दूंगा तो मिनट का हाफ हो गया 7.7.5 डिगरी जब इसको एड करूंगा तो 67.5 डिगरी आंसर हो जाएंगे इस बेस्ट को लेते हुए चलिए अब हम लोग देखते हैं आगे कि प्रस्नों को कल हम लोगों ने 2 प्रस्न को छोड़ रखा था इसको कल देखने है तो चलिए सबसे पहले हम लोग नहीं प्रस्नों को देखेंगे और उसके बाद आगे बढ़ेंगे प्रस्लिन संख्या थी 107 जिसको कल हम लोगों ने छोड़ रखा था देखें, question 107 कहता है घरी में 3 बच कर 35 मिनट का समय हो रहा है तो जब 3 बच कर 35 मिनट का समय हो रहा है इस पर साथ पर 3 से 7 मूव करने में मुझे 4 डिजट का डिफरेंस मिलेगा इस 4 डिजट को मैं मन में 30 से गुना करूंगा तो यह 120 डिग्री हो जाएंगे और जब hour hand से minute hand की और move कर रहा हूँ तो 35 minute का half मैं minus करूँगा रुक रुक कर चला है प्रणव जी देखिए condition यह है न कि आपके हाँ थोसी net slow होगी clear है तो देखिए 3.35 का आधा कितने होंगे तो सारह 17 degree होंगे तो जब सारह 17 degree में घटाता हूँ तो 102, 1 by 2 degree हो जाएंगे question number 108 दो बच कर 20 minute का समय हो रहा है तो जब दो बच कर 20 minute का समय हो रहा है तो minute की सुई तो मुझे 4 पे दिखनी है तो 2 से 4 move करना मेरे लिए easy होगा 2 से 4 move करने में 2 का अंतर आएगा 2 के अंतर को मैं पकड़ के 30 से multiply करूँगा तो यह हो गए 60 degree और चुकी मैं hour hand से minute hand की और जा रहा हूँ तो minute के half 20 का half 10 degree को मैं minus कर दूँगा answer हो जाएंगे 50 degree कल हम लोगोंने 36 दरपन के समय को देख लिया था आज हम लोग देख रहे हैं 120 से देखे दो बजकर कितने मिनट हो रहा हैं दस मिनट हो रहा हैं दस मिनट इसका meaning है कि minute की सुई भी मुझे दो पे ही दिखेगी जब घंटे की सुई और मिनट की सुई मुझे दोनों सेम डिजिट पे दिख रही है इसके बीच difference जो है वो जीरो डिगरी का है और जीरो अंक का difference होने का मतलब है बस मिनट के हाप को मैं आंसर बना दूंगा तो दस का आधा हो गए पांच डिगरी सेम कंडिशन टू 121 इसमें यह कहता है आठ बच कर 40 मिनट का समय हो रहा है 8.40 हो रहे हैं 40 मिनट कहने का मतलब 8 पे होंगे सुई मिनट हैंड और आर हैंड के बीच जो अंक है जीरो का difference जीरो का difference आया तो मिनट का हाफ तो 40 का हाफ 20 डिगरी आंसर हो जाएंगे 122 यह कहता है एक बच कर 20 मिनट का समय हो रहा है 20 मिनट कहने का मतलब सुई जो होगी वह निडिल्स चार पे होंगी और एक से चार जाने में मुझे तीन अंक लग जाएंगे तीन कहने का मतलब 3 into 30 डिगरी equal to 90 डिगरी 90 डिगरी में मैं चुकी आर हैंड से मिनट हैंड की और जा रहा हूं तो मिनट के हाफ को माइनस करूंगा तो 20 के हाफ होता है 10 डिगरी जब 10 डिगरी माइनस करूंगा तो 80 डिगरी पे रुक जाएगा कौन 123 कहता है 8 बचकर 50 पचास मिनट तो मिनट की सुई मुझे 10 पे दिखनी है 8 से 10 मूव करने में मुझे 2 अंक लगेंगे 2 को मैं 30 से मंटिप्लाई करूंगा तो 60 डिगरी हो गए और लेडी में आर हैंड से मिनट हैंड की और मूव कर रहा हूं तो मिनट के हाफ को मैं माइनस करूंगा तो 60 डिग देख रहे होंगे बहुत ही प्रोसेस है आप थोड़ी सी हेल्दी प्रेक्टिस टेर लोग है तो फिर आपको पेन की ज़वरत नहीं पड़ेगी आप मुझवानी बना सकते हो डैटनिस ओरली इसको सॉल्व कर सकते हो 124 क्या रहा है हमसे 655 655 655 की बात करें तो 55 में घरी का सुई 11 पर दिखेगा 6 से 11 की और मॉव करने में 5 अंक के होंगे इस 5 को मैं पकरकर मन में 30 से मंटिप्लाई करूंगा तो 150 डिग्री हो गए अब कि मैं आवर हैं से मिनेट हैं की और जा रहा हूं तो मिनेट के हाफ को मैं माइनस करूंगा तो 55 का हाफ होता है 27 1 by 2 डिग्री जब मैं 27 1 by 2 डिग्री घटा रहा हूं तो यह हो जाएंगे 122 1 by 2 डिग्री कोश्चन नमबर 125 डस बचकर 10 मिनेट हो रहा हैं तो मुझे दो पर दिखेगी अब यदि मेरे पास घड़ी है और मैं 2 से 10 के पास जाता हूं तो long distance cover करूंगा लेकिन यह दि मैं 10 से 2 के पास जाता हूं तो मैं 4 ही distance लगेंगे तो 10 से 2 जाने में 4 4 को मैं करूंगा 30 से multiply तो यह हो गए 120 डिग्री और जब मैं 8 हैंड से minute हैंड की और move कर रहा हूं तो minute के हाफ को minus कर दूंगा तो 20 का हाफ 10 का हाफ 5 डिग्री जब मैंने minus कर दिया वह answer हो गए 115 डिग्री 126 साथ बश्क पांच मिनट का समय हो रहा है पांच मिनट कहने का मतलब सुई 1 पे होगी 1 से 6 आने में 7 आने में मुझे 6 का difference मिलेगा और 6 का difference मिलता है तो हम जानते हैं कि 180 से 6 को 30 डिग्री से multiply करूं 180 डिग्री हो गए और 6 का अंतर जब भी होगा minus ही करना है कभी भी plus नहीं करना 6 का difference जब भी होगा hour hand और minute hand में तो मुझे minus ही करना है plus नहीं करना तो 5 का आधा 2.5 जब मैं इसको cover करूंगा तो 177 1 by 2 डिग्री आंसर हो गया question number 127 दो बच के 40 मिनट का समय वो कह रहा है मिनट की hand 8 पे होगी 2 से 8 चलू या 8 से 2 चलू 6 का difference आएगा 6 का difference है 6 को लूँगा 30 डिग्री से multiply करूंगा 180 हो गए और अभी मैंने repeat किया फिर से repeat कर रहा हूं 6 के difference में always मुझे मिनट के half को minus ही करना है तो 40 का half कितने हो गए 20 डिग्री तो 160 डिग्री का एंगिल बोन गया पॉस्चन नमबर 158 दो से तीन के मध्य कौन सा समय होगा जब घरी की दोनों सुईयां मिलकर समकोन का निर्मान करेंगी तो किसके किसके बिच्विन चाहिए तो दो से तीन के बिट्विन चाहिए तो ध्यान से देखोगे आप कितने डिग्री का कौन चाहिए सबसे पहले चेक करो आपकी हमको एक बार काम करना है या दो बार काम करना है तो इसके लिए दो को तीस से गुना करो या साथ डिग्री होगा इसको हम लोग कहते हैं वर्थमान यदि बढ़्थमान से बढ़ा कोन करना हो तो बस एक बार काम कीजे प्लस करके और बर तो यदि छोटा कोन निकालना हो तो दो बार काम कीजिए एक बार प्लस करके और एक बार माइनस करके तो ध्यान से देखेगा यह पूरा एक प्रोसेस है दो से तीन के बीच मुझे 90 डिगरी का एंगिल चाहिए था समकोन डाट मिन्स राइट अंगल ट्राइंगल 90 डिगरी राइट अंगल तो दो को मैंने 30 से गुना कर दिया तो 30 दुना 60 डिगरी का इसका बर्थमान मना यह बर्थमान क्या है तो आप ध्यान से देख लो अगर को यही स्टार्टिंग एंगल जो है वही बर्थमान है डाट मिन्स दो से तीन के बीच में पहले शुरुबात होगी दो बज़े से क्लॉक और दो बज़े से जब क्लॉक स्टार्ट होगी तो ऑल्रेडी वह 60 डिगरी को क्रियेट कर चुकी होगी अब मुझे 90 डिगरी का एंग अगिल को फिर से बड़ा करेगी और उसी सिच्वेशन में हम 90 डिगरी को क्रियेट कर सकते हैं तो देखे इसके लिए कुछ नहीं करते हैं पहले अंग को 5 से आप मंटिप्लाई कर दो तेन हो गये इसमें 12 by 11 से मंटिप्लाई कर दो 12 by 11 से मंटिप्लाई करने का मतलग है कि 120 by 11 हो गये अब जो भी अंगिल आपको निकलना है आप उसको दूगना कर लो तो 19 टूजर 180 हो गये इसको कल्कुलेट कर लिजे तो 180 प्लस 20 200 एक 300 बटा 11 हो गया अब भाग दे दो 11 टूजर 22 11 टूजर 22 80 बच गये 11 7 जर 77 3 बच गये यह पहला समय उठाना है और यहां लगा देना है यानि दो बच कर 27 प्रलांग 3 बटा 11 मिनट पर वह सिच्वेशन आएगा तो आप्सन नंबर किसमें है तो देख लिए जो आप्सन नंबर डी में है ज्यान से देखेगा मैं कुछ को आ रहा हूं ताकि आपको कॉंसेट्ट जो है वो पूरी तरह से क्लियर हो जाए चार से पांच के मद्धे कब समकोन बनेगा समकोन बनेगा डैट मिन्स 90 डिग्री का एंगिल बनेगा चार को मैं प्रंटिप्लाई करूंगा 30 से तो यह हो गए 120 डिग्री जो निकालने वाला कौन है यह मुझे छोटे मिले है तो छोटा मिला है तो यह बार माइनस करूंगा और यह बार प्लस करूंगा यहां देखिए, जो निकालने वाला कौन था 90 डिग्री, वो बर्थमान से बड़ा हो चुका था, इसलिए मैंने सिर्फ एक बार प्लस किया, यहां जो निकालने वाला कौन है 90 डिग्री, वो बर्थमान से छोटा है, that means मेरे को दो बार काम करना है, एक बार माइनस करके और एक बार प्लस करके, प्रोसेस सेम रहेगा, चार को मैं पहले 5 से मल्टिप्लाई करूँगा, तो बीस हो गए, मैं इसमें 12 बटा 11 से मल्टिप्लाई करूँगा, तो यह 240 बाई 11 हो गए, अब दो काम करने है, पहली बार 240 240 by 11 के साथ माइनस करना है 180 डिग्री और दूसरी बार मुझे 240 by 11 के साथ प्लस करना है 180 डिग्री तो जब मैं 240 में से 180 को माइनस करता हूं तो यहां मेरे पास निकल कर आते हैं 60 by 11 जब मैं ब्रेक्डाउन करूंगा तो 11 5 जब 55 रिमेंडर बच गया 5 यानि पहला समय जो आएगा वह चार बच के पांच पुनार पांच बटा 11 मिनट पर आएगा दूसरी बार मैं जोड़ूंगा तो 180 में 20 जोड़ दिया 200 और फिर 220 यानि 420 बटा 11 जब मैं इसको ब्रेक्डाउन करू गाएगा तो 11 3 जब 33 बच गया नाइनटी 11 एट जब 88 रिमेंडर बच गया 2 यह समय मैं लगा दूंगा यानि 4 बचकर 38 पुर्णांग 2 बटा 11 मिनट आप्सन कुछ इस तरह से होंगे चार बचकर 5 पुर्णांग 5 बटा 11 मिनट आप्सन भी चार बचकर 38 पुर्णांग 2 इसका चार बचकर बचकर है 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 अब तफ नहीं बिकास जी बस थोड़ा सा आदत की जरूरत है आप जैसे ही आदत में आओगे तो यह एंगिल निकालना बहुत आसान हो जाएगा ठीक है चलिए आप यह और देख लिजे मान लोगा हमसे कहता है एक से दो के मध्धे कब समकोन बनेगा समकोन बनेगा टैटमीश 90 िग्री 1 को मैने 30 से गुना किया तो यह मुझे मिल गए 30 डिग्री जो बर्त मान से है इससे बड़ा कोन निकालना है तो बस एक ही बार काम करेंगे फ्लस करके 1 को मंटिप्लाई करेंगे 5 से तो यह 5 हो गया 12 बटल 11 से मंटिप्लाई करेंगे तो य 140 बटा 11 हो गया 11 से भाग दे दूंगा तो 11 दुना 22 हो गया 20 बच गया 11 कम 119 यहां बच गया यहां से मैं समय लिकाला और यहां लगा दिया एक बच के 21 परनांक 9 बटा 11 मिने क्लियर है अगर यहीं हमसे कह देता 5 से 6 के मध्धे 90 डिगरी का कौन मैं कुछ नहीं करता 5 को 30 के गुणा करता तो मुझे देर सौ मिल जाते हैं मुझे छोटा कौन निकालना है चोटा कौन निकालना तो एक बबार माइनस करके एक बड़ प्लस करके 5 को मैं पास से गुना करूंगा 25 देखे प्रोसेस कहीं नहीं हो रहा है 12 बाई 11 से इसको लगाऊंगा तो यह 300 बाई 11 हो गया मैं इसको दो पार्ट में करूंगा पहली बर 300 बाई 11 के साथ माइनस करूंगा 180 दिग्री और दूसरी बर 300 बाई 11 के साथ प्लस करूंगा 180 दिग्री जब 300 में से मैं 180 निकाल देता हूं तो यह 120 बटा 11 बचेंगे जब मैं इसको तोरूंगा तो इगारा देहिंगा 110 दस सेंस बच गया यानि यह समय निकल गया पहला पांच बच के 10 पुर्णांक 10 बटा 11 में अब यदि दूसरे समय की बात करें तो 300 और 180 बटा 11 जब इगारा से भाग दूंगा तो इगारा चको 44 हो गया चालीस बच गया 11 तीया 23 हो गया और यहां पर साथ बच गया यानि दूसरे पांच बच के 43 पुर्णा साथ बटा 11 में है क्यासे होगा जितना कोशन बताया है ना उस कोशन को पांच बार बना दिजेगा छटे बार आपसे खुद हो जाएगा कि देखिए हम लोग आगे चल रहे हैं कि साफ कर रहा हूं मैं इसको और लेडिस समय हमारे पास कम है और कॉंसेप्ट देने की बिल्कुल टाइम नहीं है क्योंकि कोश्चन सभी बहुत है चलिए देखिए ध्यान से देखोगे जहां तक हो सके संभब मैं सिखाने की बस कोशिस कर रहा हूं आपको क्योंकि आप खुद भी जानते हो कि दस दिन में 500 कोश्चन को कवर करने का मीनिंग है कि एक दिन में आल्मोस्ट 50 कोश्चन कवर करना होगा जिस तरीके से मैं आपक 50 कोश्चन संभब नहीं है क्योंकि 50 कोश्चन करने के लिए मैं आपकी बाद सुनूंगा ही नहीं बस चलता रह जाओंगा चलिए देखिए ध्यान से हाँ हो कि आछ डार्यक्षण होते हैं इस्ट वेस्ट है नॉर्थ साउथ से नॉर्थ इस साउथ वेस्ट नॉर्थ वेस्ट इसमें नॉर्थ बारा होता है साउथ छे इस थी नो एक दो, चार पाँच, साथ आट, दस सिगारा, अगर आप यह ध्यान से देखो तो यह पूरी एक घड़ी बन गई हमारे सांगे, क्या बन गई, घड़ी बन गई, हाँ बिल्कुल जब बड़ा एंगल, जब यहां का मान बड़ा हो, और यहां का मान छोटा हो, तो दो बार काम करने होंगे, एक बार माईनस और एक बार प्लस, लेकिन जब यहां का मान छोटा हो, और यहां का मान बड़ा हो, तो एक बार काम करना होगा, सि express प्लस के सार, जैसे देखे, यहां का मान 30 डिग्री था, यहां 90 डिग्री था, यानि निकालने वाला कोन जो था, वो बर्थमा करने होंगे एक बार माइनस के साथ और एक बार प्लस के साथ बस इतना याद रखना है और बागी प्रोसेस अल्वेज यही चलेगा अगा कि अग्युक्ष देखिए अगर हम एक घड़ी की बात करें तो जैसा कि मैंने दिखाया बारा छे तीन नौ दस इगारा एक दो चार पांच साथ आट घड़ी तो ऐसे होगा यह हमारे लिए नौर्थ होगा यह साउथ होगा यह इस थोगा और यह वेस्ट होगा यह घड़ी का मेंपाट है क्लियर अब आज अना मीका जी देखे आवाज सिर्फ आपको नहीं आ रही है बाकी सारे बच्चे जो है वह आवाज बिलकुल इस पस्ट रूप से सुन पा रहे हैं तो आप देख लिजे थोड़ा सा आपके सिस्टम में कुछ एडर होगा आप एक बार रिफ्रेस कर लिजे देखें यह जो घरी होता है ना जैसा कि हमने यहां देखा 3 होते हैं इस पे 9 होते हैं वेस्ट पे 12 होते हैं नॉर्थ पे और 6 होते हैं अब देखें क्या गहता है कहता है भी है एक घरी में तीन बज़ कर तीस मिनट का समय हो रहा है तो मिनट वाली स्वी एगजक्ट छे पर होगी और घंटे वाली स्वी जो है वो तीन से और चार से बीच में होगी क्योंकि यह 30 मिनट अल्रेडी चल चुकी है अब वो कहता है कि यदि मिनट वाली स्वी दक्षिन देशा में है तो मिनट वाली स्वी यदि साउथ में होगी तो घंटे वाली स्वी इस्ट में तो तब होगी जब वो तीन पे होगी तो इस्ट और साउथ के बीच में आ गई है तो इसका आंसर हो जागा साउथ इस आप्सन number C, 130 देखा जाए, अब कहता है कि घड़ी में 4 बच कर 50 मिनट का समय हो रहा है, तो 4 बच कर 50 मिनट में मिनट वाली स्वीट एक्ज़क्ट 10 पे होगी, और यह घंटे वाली स्वीट 25 डिगडी मूफ कर चुकी होगी 5 की योट, clear? 4 बच कर 50 मिनट में मिनट वाली सुी एगजट 10 पे होगी लेकिन मिनट वाली सुी जो है वो 4 से 25 डिगरी मूफ करके आ गई होगी 5 से 5 डिगरी पहले अब कहता है हमसे यदि एक वेक्ती को घंटे की सुी दश्छिन पस्छिम में दिखती है तो हमें घंटे की सुई कहां दिख रही है? South East में दिख रही है लेकिन उस वेक्ति को कहां दिख रही है? South West में दिख रही है तो यदि South East वाली कोई सुई उसे South West में दिख रही है That means वो 90 degree clockwise घुमा कर घरी को देख रहा है तो अब हमसे पूछता बताएं 9 बजे घंटे की सुई कहां होगी? तो 9 बजे की यदि मैं बात करूँ तो घंटे की सुई जो है वो तो एक्जक्ट 9 पे होगी लेकिन इस वेक्ति को जब दिखता है तो सिस्टम clockwise 90 degree घुमने के बाद दिखता है तो जब मैं 9 से 90 degree clockwise घुमाऊंगा तो 12 पे यानि 9 पे पहुंचूंगा तो 30 का आंसर हो गया नौर्थ यानि option number 1 31 number question कहता है ध्यान से देखेगा 31 number question कहता है एक घड़ी में 6 बचकर 10 मिनट का समय हो रहा है 10 मिनट में मिनट की सुई 2 पे होगी और घंटे की जो सुई होगी वो 6 से 5 डिगरी आगे निकल चुकी होगी अब कहता है कि यदि मिनट की सुई दक्षिन दिसा में है तो मिनट की सुई हमारे अनुसार से तो north east direction में है है ना लेकिन इसके अनुसार से या सुई south में पहुँच गई है तो south में पहुँचने का मतलब है कि क्लॉक वाइस सिस्टम को 135 डिगरी उसमें रोटेट कर दिया है तो अब हमसे पूछ रहा है बताएए घंटे की सुई कहा होगी तो घंटे की सुई तो 6 के पास है और यहां से जब मैं 135 डिगरी रोटेट करूंगा तो आ जाओंगा कहा नॉर्थ वेस्ट में तो 131 के लिए आंसर हो जाएगा नॉर्थ वेस्ट नॉर्थ वेस्ट किस आप्सन में है तो नॉर्थ वेस्ट आप्सन नंबर एक के साथ जाओंगा आगे चल रहा हूं है है देखें है करता पत्णा से दिली के लिए पड़ती के एग घंटे 20 मिनिट बाль ट्रेन खुलती है तो कितने देर बहुती है तो एक घंटा 20 मिनट पर ट्रेन खुलती है अब कहलता राम जब आठ बचकर 10 मिनट पर पंथन पहुंसता है तो राम पहुंचा कब 8 बज कर 10 मिनट पर तो उसे सूचना मिलती है कि उसकी ट्रेन 40 मिनट पहले जा चुकी है और इससे सूचना मिलती है कि इसकी ट्रेन जो है इसके आने से 40 मिनट पहले जा चुकी है तो यदि 8-10 से मैं 40 मिनट पीछे की ओर जाता हूँ इसका मतलब है कि उसकी ट्रेन जो है वो 7 बज़ कर 30 मिनट पर खुल चुकी है अब हमसे कहता है तो अगली ट्रेन राम को कितने बज़े मिलेगी तो पर्टेक ट्रेन जब 1 घंटे 20 मिनट पे जाती है और पिछली ट्रेन साधे साथ में गई है तो अगली ट्रेन 1 घंटा 20 मिनट का समय लेगी जाने में तो 30 और 20 पचास हो गए और 7 और 8 हो गए यानि अगली ट्रेन जो है राम को 8 बज़ कर 50 मिनट पर मिलेगी और 8 बच कर 50 मिनट पर अगली ट्रेन के लिए राम को कितना मिनट इंतजार करना पड़ेगा तो हमें तो इतना करना भी नहीं था ध्यान से दिखेगा कितना भी नहीं करना था इस question में और आसान था क्योंकि उसने पूछ दिया कि अगली ट्रेन के लिए कितना मिनट इंतजार करना पड़ेगा पर तेक ट्रेन कितने देर पे जाती है एक घंटा 20 मिनट पे एक घंटा 20 मिनट का मतलब है कि 80 मिनट बाद ट्रेन जाएगे अब कहता है कि जब मैं 8 बच करके 10 मिनट पर पहुंचता हूँ तो मुझे पता चलता है कि 40 मिनट से मेरी ट्रेन क्या हो चुकी है छूट चुकी है 40 मिनट से ट्रेन क्या हो चुकी है छूट चुकी है तो ट्रेन मिलती कितने देर बाद है 80 मिनट बाद है और already train को गय हुए 40 minute हो गय है तो मुझे उस train के लिए और कितना इंतजार करना पड़ेगा तो 80 minute में 40 minute का इंतजार मेरा खत्म हो चुका है तो मुझे 40 minute और इंतजार करने पड़ेंगे That means option number B Question number 133 द्यान से रेखेगा एक बस नियंतरक मोहदे ने बताया मोहन को बताता है कि 8.30 में जाने वाली बस आज 15 minute देर से जाने वाली है तो सोचिए 8.30 में जाने वाली कोई बस आज 15 minute देर से जाएगी यानि यह बस आज खुलेगी 8 बचकर 45 minute पे आज कितने बज़े जाएगी 8 बचकर 45 minute पे आज बस जाएगी अब कहता है हमसे जिसके करान आपको 25 minute इंतजार करना पड़ेगा तो 8.45 में जब बस खुलेगी तो मुझे 25 minute इंतजार करना पड़ेगा इसका मतलब है कि मैं बस stop पर 8.45 से 25 minute पहले हूँ तो 8.45 से 25 minute पहले हूँ डाट मिस मैं 8 बचके 20 minute पे कहा हूँ तो बस stop पर हूँ आगे कहता है मोहन को घर से 20 minute जाने में बस इस टंड जाने में 20 minute लगता है यदि बस 9 बजे खुलती तो मोहन अपने घर से कितने बजे निकलता इस समय पर पकड़ लेता तो सोचिए 9 बजे बस अगर खुलती और राम को 20 minute का समय लगता है तो वो 9 बजे से 20 minute पहले घर से निकलता डाट मिन्स 8 बज़ कर 40 minute पर राम घर से निकल जाता तो उसको उसकी बस मिल जाती तो 133 के लिए option number B जो है वो suitable answer है चलिए ये clock हो चुके हैं आपके the end नेक्स्ट टॉपिक है आपकी कलेंडर क्लियर है question number 135 35 अना मंक्या जी अवाज आनी स्टार्ट होई आपको 134 ध्यान से देखोगे कहता है 15 सितंबर 2000 को सुक्रवार है तो 15 सितंबर 2001 को कौन सा दिन होगा तो ध्यान से देखिए जब 15 सितंबर 2000 को Friday है तो 15 सितंबर 2001 को जाने का मीनिंग है कि एक साल का अंतर हो जाएगा कितने साल का अंतर एक साल का और यदि हम एक साल का difference लेते हैं same day और same month में तो इस situation में यदि 29 February क्रॉस करना पड़ गया तो दो दिन की बढ़त होती है और 29 February क्रॉस नहीं करना पड़े तो मुझे एक दिन की बढ़त होती है क्लियर है क्या याद रखना है किसी भी वर्स से दूसरे वर्स जाने में यदि बीच रास्ते में 29 February को मैं क्रॉस करूंगा तो वहाँ 2 days की increasement होंगे यदि मैं 29 February को प्रॉस नहीं करूंगा तो वहाँ 1 day increase करेगा तो ध्यान से देखे तो 2000 already leap year है है लेकिन मैं 15 सितंबर को हूँ तो 29 February जो है वो 15 सितंबर से पहले ही इंड हो चुका है तो 15 सितंबर 2000 से 15 सितंबर 2001 में जब मैं आऊंगा तो मुझे February किसका क्रॉस करना पड़ेगा 2000 का की 2001 का तो मुझे 2001 की February को क्रॉस करना पड़ेगा और चुकी 2001 की February जो होगी वो साधारन वर्स होगी इसलिए एक दिन की बढ़त हो जाएगी और Friday से यह Saturday हो जाएगा Saturday किसमे है तो B number में है 135 कहता है कि 1988 में स्वतंतरता दिवस बुधवार को मनाया गया स्वतंतरता दिवस डैट मिं 15 आगस्त जो है 1998 में कब 88 में 88 में कब मनाया गया तो वैटनस डे को मनाया गया अब वो जानना चाहता है कि 15 अगस्त 1989 किस दिन को मनाया जाएगा तो अग ध्यान से अगर देखोगे तो 88 लिप एर है लेकिन 88 में मैं 15 अगस्त से चल रहा हूँ इसका मतलब है कि 29 फैबररी जो होगा वो बेचारा कहां छूट गया तो पीछे छूट गया जब 29 फैबररी पीछे छूट गया हो तो एक साल से दूसरे साल के सेम दिवस में जाने पर एक दिन की बृद्धी होती है तो वैडनस डे से यह हो गया फर्स डे लेकिन यदि यही कोश्चन हमसे कह देता कि 26 जनवरी 1988 को वैडनस डे है तो 26 जनवरी 1989 को कौन सा दिन होगा तो ध्यान से देखे तो 26 जनवरी 1988 से जब मैं चलूँगा तो पूरा जनवरी इंड करने के बाद मुझे फैबररी भी इंड करने होंगे तो फैबररी 1988 का 29 डेस का होगा जिसके कारण यह क्या करेगा कि दो दिन बढ़ा लेगा तो Thursday छोर करिया क्या हो जाएगा तो Friday हो जाएगा चार से पूरा पूरा कट जाएगा तो वो लीप इयार हो जाएगा और जब किसी वर्स का अंतिन दो अंक चार से पूरा पूरा नहीं कटेगा तो वो साधारन वर्स हो जाएगा जैसे यदि हम यहाँ 88 देखते हैं और चार से भाग देते हैं तो चार दुना आठ और फिर चार दुना आठ रिमेंडर कुछ भी नहीं बच सका इसका मतलब 88 जो है वो लीपियर है लेकिन यही यदि हम 89 को देखते हैं तो चार दुना आठ नौ चार दुना आठ रिमेंडर वन बच गए तो यह साधारन वर्स है बस यही रूल है चेक करने का यानि लास्ट टू डिजिट यदि फोर से है 100% तो वह लीपियर है और लास्ट टू डिजिट किसी भी यर का फोर से डिजिवल नहीं है 100% तो वह साधारन वर्स है क्लियर है एक वर्स से दूसरे वर्स जाने में यदि 29 फैबरेरी सपोर्ट में होगा तो इस समय क्या होगा कि मेरा दो दिन का बढ़त हो जाएगा लेक से अगर हम यहां द्हान से देखें तो 15 अगस्त 1988 यानि यह भी लीपियर है 26 जनवरी 1988 यह भी लीपियर है लेकिन यहां से 88 से 89 जाने में जब हम 15 अगस्त से चलेंगे इसका मीनिंग है कि 29 फैबरेरी जो है वह पीछे रह गया है तो अब यहां से यहां आने में बस एक दिन की बढ़त होगी लेकिन जब 26 जनवरी 1988 से 26 जनवरी 1989 तक जाएंगे तो इस कंडिसन में February का 29 दिन मेरे साथ खड़ा होगा तो यहाँ दो दिन की बढ़त हो गई तो यहाँ Thursday छोड़ कर Friday हो जाएगा यह याद रखना है कि कोई भी लीपियर के रूप में तभी काउंट किया जाएगा जब उसका 29 फेबररी उसके साथ होगा यदि उसका 29 फेबररी उसके साथ ना हो तो लीपियर भी साधारन येर के रूप में ही हमको काउंट करना है अगर यह कैलेंडर में याद हूँ न तो जो हम लोग एक दिन आगे और एक दिन पीछे चले जाते हैं वह situation कभी भी नहीं आ सकता है तो चलिए दो question खतम हो गए ध्यान से देखिएगा 136 18 feb 1997 को कौन सा दिन है तो Tuesday है अब वो जानना चाहता है हमसे कि 18 feb 1999 को कौन सा दिन होगा कुछ भी नहीं करना है date से मतलब है नहीं month से मतलब है नहीं क्योंकि date और month जो है वो दोनों के दोनों क्या है balance है मुझे मतलब किस्ते है तो मुझे मतलब year से है clear सबसे पहले क्या करो आप कि इसका अंतर निकाल लो और उसमें leap year को उंगली पर count कर लो अगर ये 7 से अधिक है तो 7 से भाग दो और 7 से अधिक नहीं है तो 7 से भाग मत दो तो देखे तो 97 से 99 जाने के लिए मुझे अंतर जो मिलेगा ये 2 साल मिलेगा अब 97 से 99 तक कोई भी leap year नहीं मिलेंगे क्योंकि 96 leap year होगा और फिर 2000 leap year होगा तो leap year की संख्या 0 हो गई तो 0 plus 2 equal to 0 मैंने कहा कि जब यह जोडने के बाद यदि साथ से अधिक है तो साथ से भाग दो और साथ से अधिक नहीं है तो साथ से भाग मत दो तो मेरे पास दो बच गए आगे जाते से मैं जोड़ दो और पीछे जाते से मैं घटा दो तो Tuesday में मैं दो दिन जोड़ दूँगा तो badness day छोड़ कर मैं Thursday को पहुंच गया चलिए देखे मैं एक question और कर रहा हूं extra जो यहां से related नहीं है आपके material से मान लो वो हमसे कहता है 15 अगस्त 1947 को Friday था तो 15 अगस्त 1965 को कौन सा दिन रहा होगा clear देखे date मेरा balance है month भी मेरा balance है मुझे balance किसको करने है year को करने है तो 3 साल इधर ले जाओंगा तो उन्हें 150 में पहुंचूंगा और 15 साल इधर तो वो अंतर कितने साल का मिला 18 साल का इस 18 साल में लीपियर क्या क्या मिला तो 48 लीपियर है 52 56 60 64 यानि मुझे पांच लीपियर मिल जाएंगे बटा साथ तो 18 पांच हो गया तेईस और तेईस को मैंने साथ से भाग दिया तो सेस यानि डिमेंडर मेरे पास दो बच गया आगे जाना है न मैं फ्राइडे में दो दिन जोड दूँगा तो सटड़े छोड़ कर कहां पहुंच गया संड़े को पहुंच गया तो इससे आप बहुत इजनी हैंडल कर सकते हो किसी भी डेट को जैसे मानलो हमसे कह रहा है 26 जनवरी 2003 को मंदे है तो आपको पता करना है कि 26 जनवरी 2023 को कौन सा दिन होगा डेट बैलेंस था मंथ बैलेंस था येर का मैंने अंतर लिया तो येर का अंतर मुझे 20 साल के मिल गए अब 20 साल में कितने लीपियर जाएंगे मैं निकाल लूँगा तो 4, 8, 12, 16, 20 यानि 5 लीपियर जाएंगे तो 20 प्लस 5, 25 बटा 7, 6 मेरे पास बच गया है, 4 मैं मंडे में 4 दिन एड़ कर दूँगा त्यूजडे, वैटनस दे, थास्डे और येर फ्राइगे आगे चल ला हूँ मैं चल ये देखिए कल से फिर से बोनांजा डे है, ठीक है सटर्डे को हमारे हाँ प्लेट्फॉर्म में कोई बैज चलती नहीं है तो कल हम लोग कैलेंडर को पूरी तरह से सीखेंगे, उसके बाद फिर से माटेरियल को बनाएंगे जैसा कि हमने 15 तारिक को किया था, same condition तो कल target यही रहेगी कि कल हम लोगों को coding decoding तक खतम कर लेना है that means 199 तक हम लोग कल इंड करने की कोशिस करेंगे और कोशिस कि आप थोड़ी सी मेहनत करके आओगे तो यह इंड हो भी जाएगी, clear है तो कल आपकी जो class है फिर से तो 30 रन करेगी, तो कल अरहाई घंटे की class है, class को कल enjoy कीजिए और कल हम लोग बहुत कुछ सीखने वाले हैं, और कल हम लोग 200 के आकड़ा को touch कर लेंगे, clear है आज के लिए बस इतना ही, विकास जी thank you, जो मेरी पढ़ाई आपको अच्छी लगी चलिए फिर हम लोग मिलते हैं कल, और कल 2-3 घंटे की healthy class करने के बाद, हम लोग बहुत डाट जो है calendar का clear कर चुके होंगे तो चलिए आज के लिए बस इतना ही, thank you